नवरात्रि में भाभी ने बनाया दस ननंद के लिए गरबा लहंगा। अले अले, हमारा भतीजा कहाँ भाग रहा है? आई आई, अब तो शिबू को मैं ही पकड़ूँगी। मेरी बाबा को किसी को पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। शिबू बेटा, आज अपनी ज्योति पुआ के पास आ जा। नहीं, मैं तिच्छी के पास नहीं आऊँगा। <laughs> देखा, वो ज्योति तेरे पास नहीं, अपनी पूजा बुआ के पास आएगा। आजा बेटा। नहीं नहीं, मुझे खिलौना चाहिए, खिलौना चाहिए, वही वाला खिलौना चाहिए। ओहो बेटा, अभी पैसे नहीं है, वो सौ दो सौ का खिलौना आता है। इतने पैसे हम कहाँ से लाएँगे? वैसे भी भैया हम दस को पालने के लिए अपने सारे पैसे लगा देते हैं। वो भाभी पर ध्यान दे पाते ही नहीं है और ना ही शिबू पर। वही तो, ये सब हमारी वजह से हो रहा है। मुझे खिलौना चाहिए, <laughs> खिलौना।
तभी झोपड़ी को लीप कर करुणा कहती है।
अरे शिबू बेटा, क्यों रो रहा है? अरे भाभी, इसे वो खिलौना चाहिए जो अभी गली में आया था, उसी के लिए रो रहा है, लेकिन पैसे तो है नहीं। खिलौने वाला कल भी आया था, पता नहीं क्यों आता है। ये बाहर देखता है तो रोने लग जाता है और ये संभलता भी नहीं है। अब इसके पापा इतने पैसे तो लाते नहीं है, कितनी देर भी काम कर ले सब कम पड़ जाते हैं। और ये सब भाभी हम दस ननंद की वजह से होता है, क्योंकि मामूली लोगों की एक, दो या पांच ननंद होती हैं, यहाँ तो दस की दस हैं और एक भाई, भाभी अकेले हैं। आप दोनों हमारी वजह से बहुत परेशान होते हो ना। अरे पिटाई करूंगी मैं तुम सबकी, अगर दोबारा ऐसा सोचा भी तो। देखो परिवार परिवार होता है, चाहे ननंद ज्यादा हो या कम हो, परिवार के लिए इंसान को करना ही पड़ता है और तुम्हारे भैया वही फर्ज निभा रहे हैं। हाँ भाभी, आज हम बहनें कोई काम करती तो पैसों का बोझ नहीं होता आप दोनों पर। भैया की कमाई से सिर्फ दो वक्त की रोटी ही खा पा रही हैं हम लोग, कुछ एक्स्ट्रा कर ही नहीं पाते ना, ना ही कहीं आप दोनों घूमने जा पाते हैं। बस बस, बहुत हो गई सारी बातें, अब छोड़ो इन सबको। कल से नवरात्रि है, याद है ना, तो घर की सफाई कर लो। हाँ हाँ भाभी, अभी करती हैं। माँ बुट्टी बुट्टी लाती है, खाना खिला दो। हाँ हाँ, आजा आजा, खिलाती हूँ मैं तुझे।
ये कहकर करुणा अपने बेटे को खाना खिलाने लगती है और दस की दस नंद घर के अंदर बाहर की साफ सफाई करने लगती हैं और पास के मैदान से फूल पत्तों को चुनकर उनकी लड़ी से घर सजा देती हैं। शाम को सुमित पूजा का सामान ले आता है। अरे करुणा देखो, मैं पूजा का सारा सामान ले आया हूँ। सब कुछ महंगा बिक रहा था, कैसे कैसे करके सौ रुपए में सब ले आया और सौ रुपए में घर के खाने के लिए भी कुछ ले आना।
जी चिंता मत कीजिए, मैं ले आऊंगी।
और हाँ, सामान चेक कर लेना, नवरात्रि का सामान सारा आया है या नहीं।
जी सब कुछ है इसमें।
अगले दिन घर की धुलाई करके सब माता रानी की पूजा करते हैं।
ओम जय अम्बे गौरी, मैया जय श्यामा गौरी, तुमको निस दिन ध्यात, मैया जी को सदा ही मनावत, हरि ब्रह्मा शिवरी, ओम जय अम्बे गौरी।
बोलो नव दुर्गे माता की जय।
जय हो माता रानी, इस घर के सभी कष्ट दूर कर दीजिए, इस नवरात्रि अपनी कृपा बरसाइए।
इसके बाद सब प्रसाद बांट कर घर का काम कर रहे होते हैं कि पड़ोसी निशा घर आती है।
ए करुणा बहन, और तुम दस ननद कैसी हो? अरे निशा बहन तुम, हम सब तो ठीक हैं, तुम बताओ कैसे आना हुआ? <laughs> बस अभी उसी का ही जिक्र करने वाली थी। ये लीजिए, नवरात्रि में हम गरबा डांडिया नाइट करते हैं, तो आप सभी आमंत्रित हैं। और हाँ, वहाँ का ड्रेस कोड है नवरात्रि के मेटल वाले झुमके और जो काले लाल वाले लहंगे होते हैं, मतलब जरूरी नहीं है काला या लाल हो, लेकिन जो गरबा के लहंगे होते हैं उसमें जरूर आना आप सब। आज रात से नौ दिन तक गरबा नाइट चलेगी। सच में? ये मुझे गरबा खेलना बहुत पसंद है। अब तो मैं नौ दिन तक मजे ही मजे करूंगी। और मुझे भी गरबा डांडिया खेलना बहुत पसंद है। क्यों मोटा भाभी? ए आरोही, मुझे मोटी मत बोल, मैं तुझे कहाँ से मोटी लग रही हूँ? <laughs> अरे भाभी, मोटा भाभी को बड़ी भाभी कहते हैं और पागल को पता ही नहीं है ना। बस बस सुना है मैंने वो सलमान खान का गाना, जो थारा तेरा फोटो न थी तो फोटो कॉपी पांचाली से। <laughs> ये भी ठीक है, आप चिंता मत कीजिए निशा बहन, हम जरूर आएंगे।
निशा के जाने के बाद दस की दस नंद जितना खुश हो रही थी उतना ही उदास होकर चुपचाप बैठ जाती हैं।
अरे क्या हुआ, अभी तक तो तुम दस की दस खुश हो रही थी बहुत। हाँ बुआ, हुआ क्या होगा भाभी, आपने सुना नहीं? निशा भाभी ने बोला कि ड्रेस कोड लहंगा है और हम में से किसी के पास लहंगा नहीं है, तो हम गरबा नाइट में कैसे जाएंगे? वैसे ही हमारी जिंदगी में कुछ खुशी का मौका नहीं है, कम से कम नवरात्रि में तो गरबा खेले। गुन्नू ने बिल्कुल ठीक बोला भाभी, हम में से किसी के पास एक भी लहंगा नहीं है। <laughs> हमारी जिंदगी में खुश होना लिखा ही नहीं है। क्यों दुर्गा माता, क्यों? हे भगवान, मेरी सारी ननंद कितना परेशान हो रही है। दुर्गा माता, मैं आपकी बहुत बड़ी भक्त हूँ, चाहे हमारी स्थिति जैसी भी सही, लेकिन आप किसी तरह इन दस ननंद का लहंगा तैयार करवा दीजिए ताकि ये गरबा खेल पाए। अरे हाँ, शुक्रिया माता रानी, मुझे समझ आ गया कि क्या करना है। अरे तुम सब परेशान मत हो, आज रात को हम गरबा नाइट में जरूर जाएंगे और मस्ती करेंगे। तुम सबका लहंगा मैं रात तक तैयार करूंगी, लेकिन इसमें तुम लोग की भी मदद लगेगी। हाँ हाँ भाभी, हम जरूर आपकी मदद करेंगे, क्योंकि आप ये हमारे लिए ही तो कर रही हैं। हाँ भाभी, हम सब तैयार हैं, पर करना क्या है?
देखो, घर में जितने भी कोरे या पुराने कपड़े की कतरन रखे हैं वो दे दो। थोड़े मैं टेलर से ले आती हूँ, क्योंकि वो तो फैक्ट्री ही है और मेरे पास कुछ पैसे हैं, उसके मैं शीशे भी खरीद कर लाती हूँ और तुम्हारे लहंगे बनाकर उस पर मैं चिपका दूंगी। अरे हाँ, हम ऐसा कर सकते हैं।
फिर करुणा बाहर जाकर कतरन और शीशे ले आती है और बाकी नंद घर की कतरन निकाल कर भाभी की मशीन साफ करके रख देती है, जिसके बाद करुणा अपनी नंद का नाप लेकर एक एक लहंगा सिलने बैठी है और नंद शिबू को संभालते हैं। करते करते शाम के सात बज जाते हैं।
भाभी टेंशन हो रही है, कितने लहंगे सिले अब तक, क्योंकि गरबा नाइट नौ बज के दस मिनट से शुरुआत हो जाएगी। अभी तक बस मैं छह लहंगे ही सिल पाई हूँ, जिस पर तुम लोग शीशे लगा रहे हो। किसी तरह इन सबको भी निपटाती हूँ। थक गई हूँ मैं वैसे, थोड़ा सा पानी दे देना।
फिर पूजा करुणा को पानी पिलाती है। लगातार मशीन चलाकर करुणा का हाथ भी दुखने लगता है और रात के दस बजे तक करुणा अपनी दस नंद के लहंगे तैयार कर देती है, जिसमें वो बेहद सुंदर लग रही होती हैं।
अरे वाह, तुम सब तो बहुत अच्छी लग रही हो, नजर ना लगे तुम्हें। थू थू थू। Thank you भाभी, हमारे लिए इतनी मेहनत करने के लिए और इतना सुंदर लहंगा बनाने के लिए। पर आपके लिए तो लहंगा बनाने का टाइम ही नहीं बचा, आप कैसे गरबा खेलेंगी? हाँ भाभी। तुम चिंता मत करो, मैं इसी में ही गरबा खेलूंगी। तुम दस के दस खुश रहोगी तो मुझे भी चैन रहेगा। जल्दी चलो, वैसे ही एक घंटा लेट है हम।
फिर सभी गरबा नाइट में पहुंच जाते हैं, जहां नंद भाभी बाकी लोग गरबा खेलते हैं।
सैयर मारी सैयर रे हिचलाई गरबे घूमो, ढोली दा ना ढोल वागिया ढम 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 ढमक ढम है, ही ढोली दा ढम ढम ढमक बाजी ढोली दा। वारी वारी खप्पर वारी आरा सुरमा अम्बा वीराया जे, पावा गुणना डूंगर वाली माँ काली तारा डंका बाजे, ए माड़ी तारू रूप निरालू।
नवरात्रि के पहले दिन ही सब दस नंद के सुंदर लहंगे देख बहुत खुश हो जाते हैं।
अरे वाह पूजा, ज्योति, तुम सारी बहनों का लहंगा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। किस डिजाइनर से लिया है बताओ ना, मैं भी वहां से खरीद के ले आऊंगी तो कल गरबा करूंगी। हाँ, मुझे भी तुम सबका गरबा लहंगा अच्छा कर लग रहा है। <laughs> अरे ये हमने कहीं से नहीं खरीदा, ये तो हमारी भाभी आपके कहने के बाद ही सुबह सुबह लहंगा सिलने लग गई थी, तब जाकर ये अब बन पाया है। सारे लहंगे भाभी ने ही बनाए हैं। क्या सच में करुणा, तुम इतना सुंदर लहंगा भी बनाती हो? मुझे तो आज पता चला। मेरे लिए भी बना दो ना, मैं तुम्हें इसके पैसे दूंगी जो तुम्हारी मेहनत है। कम से कम दस बीस हजार का लहंगा होगा, लेकिन तुम मेरे लिए पांच हजार में ही सिल देना। भाभी मान जाइए, इससे हमारे घर की आर्थिक स्थिति भी बेहतर होगी, तंगी खत्म होगी। हाँ भाभी मान जाइए ना। ठीक है, आप कहती हो तो मैं इतने में ही लहंगा सिल दूंगी।
फिर तो आप प्लीज़ मेरे लिए भी पांच लहंगे बना दीजिए, चाहे परसों तक दे देना आप। और मैं और मेरी फ्रेंड भी यही लहंगा पहनना चाहती हैं और आप ऐसा ही बनाना। ठीक है।
और फिर अगले दो दिन में करुणा उनसे एडवांस पैसे लेकर लहंगे का कपड़ा और सामान ले आते हैं। इसके बाद वो लहंगा बनाकर सबको देते हैं और नवरात्रि के नौ दिन तक उसकी दस नंद अपनी भाभी का ही लहंगा पहनकर गरबा नाइट में गरबा करती हैं। और उसी नवरात्रि के बीच में दुर्गा माँ की कृपा से करुणा के हालात बेहतर हो जाते हैं और वो मशहूर हो जाती है। गरबा लहंगा बनाने के लिए उसके बाद धीरे धीरे उसकी आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाती है और सब खुशी खुशी रहने लगते हैं।
दोस्तों, माता रानी की कृपा से मेरे तो हालात बेहतर हो गए हैं। आप भी नवरात्रि पर माता रानी की अच्छे से सेवा कर उनसे ढेर सारा आशीर्वाद लीजिए। मैं तो चली गरबा नाइट में गरबा खेलने। ढोली दा ढम ढम ढमक ढोलक बाजी ढोली दा।
तो दोस्तों, आप लोगों में से इन नंदों की तरह कितने लोगों को गरबा खेलना पसंद है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।